नमस्ते, आप The Lallantop की चुनाव यात्रा देख रहे हैं। चुनाव यात्रा की असम टीम है, टीम मोती को आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये चुनाव यात्रा डिब्रूगढ़ से शुरू हुई थी, फिर उसके बाद तिनसुकिया जिसे अपर असम कहा जाता है, वहाँ से शुरुआत करने के बाद अपर असम, फिर नीचे बराक वैली और सेंट्रल असम में जाकर के हम अब जिस जगह पे खड़े हैं वो लोअर असम होती है, उसे लोअर असम कहा जाता है। दो चरणों के चुनाव बीत चुके हैं, तीसरा चरण छठे तारीख को चुनाव की वोटिंग होनी है। दोनों ही पार्टियां यहाँ पे जो अलायंसेज हैं उनके अपने अपने दावे हैं। हिमंता बिस्वा शर्मा BJP और AGP के जो अलायंस में हैं वो कहते हैं कि तीसरे चरण ही नतीजे बताएंगे। Congress और AIUDF का अपना ये है कि हमारा तीसरा चरण ही बताएगा। तो लोगों के अपने अपने दावे हैं। हम इस समय बारपेटा में हैं। बारपेटा वो constituency है जो कि तीसरे चरण में आती है और इसे यहाँ पे बड़ा वो फैक्टर बताया जाता है जो कि चुनाव पे असर डालेगा। लोगों से मिले हम, यहाँ पे लोग काफ़ी इकट्ठा हो गए, इनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे जो दो चरणों के चुनाव हुए हैं वो तीसरे चरण का चुनाव और फिर जो लोकल मुद्दे हैं वो क्या हैं, यहाँ पे कैसे कैसे उनसे डील करते हैं, ये बात करते हैं। जैसे सर नमस्ते, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हज़रत अली अहमद।
जी अच्छा, हमारी पहले भी बातचीत हो चुकी है, मैं पहले ही बता दूं। अभी थोड़ी देर पहले थोड़ा सा हम इंट्रो आपस में कर रहे थे और पहले तो आप ये बताइए कि आपने कहाँ कहाँ सर्विस की है?
अच्छा, पहले तो मैं आप लोग को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप लोग India group, India Today group से इतना रिमोट एरिया में आके हम लोग का हाल चाल पूछ रहा है। मैं पहले एयरफोर्स में नौकरी किया 15 इयर्स, उसका बाद मैं inspector, as a inspector central excise customs and service tax में ज्वाइन किया। बाद में जो जीएसटी आया वो भी हम लोग देखा। As a superintendent I got retired in 2020 February.
जो रिसेंट आपका डिपार्टमेंट वो जीएसटी है, तो मुझे मेरे दिमाग में अभी जो तत्काल आ रहा है वो ये आ रहा है कि इतने सारे विषयों पे हम सर से बात कर सकते हैं और जो भी करेंगे भी हम, काफ़ी लंबी बातचीत होगी।
Just
देखिए, सबसे पहले जो जैसे हम जहाँ पे बातचीत शुरू करते हैं वहाँ पे दो चीज़ें होती हैं। एक तो ये कि जो नेशनल इश्यूज़ पे बात होती है, बड़े नेता आते हैं हेलीकॉप्टर से, बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, उन पे बात होती है। लेकिन जब छः तारीख को यहाँ पे वोट कास्ट करेंगे उस टाइम पे आपके दिमाग में यहाँ के जो लोकल इश्यूज़ हैं वो होंगे या नेशनल इश्यूज़ होंगे? जैसे अभी हम जिस सड़क से आए वो काफ़ी ख़राब दिख रही थी मुझे, तो यहाँ का लोकल इशू क्या है? नेशनल तो टीवी पे सब लोग देख ही रहे हैं।
देखिए, सबसे पहले तो हम लोग लोकल प्रॉब्लम्स के ऊपर ही ज़्यादा ये महक रखता हूँ, क्योंकि ये जो लोकल प्रॉब्लम्स है इसमें every day people are suffering. जैसे एक रोड आप लोग जिससे आया देखा हुआ, थोड़ा दूर तक ही ये ये हुआ, कंक्रीट हुआ, बाद में ये चार पाँच साल हुआ ऐसे हालत है। पहले जिस हालत था उससे ज़्यादा आजकल पब्लिक डिफ़िकल्टीज फील कर रहा है। देन और इधर एक फ्लड का सिचुएशन होता है, that is mostly artificial flood. जो इस
हाँ, एक चीज़ हमें मतलब जो हमारे दर्शक हैं, प्लेन्स के दर्शक हैं ज़्यादातर, तो उसमें आप ये आर्टिफिशियल फ्लड वाली चीज़ की अभी ब्रह्मपुत्र से फ्लड वाला तो हम लोगों ने ऊपर से असम से हम करते आ रहे हैं, बहुत देखा। आर्टिफिशियल फ्लड क्या है?
आर्टिफिशियल फ्लड में यही कहना चाहता हूँ, जब बहुत बारिश होता है तब ये पानी कहीं कोई नया कोई कैनल है, ड्रेनेज सिस्टम है, पानी नहीं जा पाता, इधर ही एक एक्यूमुलेट होके रह जाता है, स्टैगनेटेड वाटर। ये इतना ये कभी कभी असर इधर होता है, छः सात महीने तक पानी सूखता नहीं। जहाँ हम लोग तीन ये करता था एग्रीकल्चरिस्ट जितना लोग है ये लोग तीन बार ये खेती करता था, अभी ऐसे हो गया तो एक ही बार हम लोग बहुत मुश्किल से, जैसे अभी धान आप लोग देखा होगा चारों तरफ में जो पेड़ी, ये हो सकता है ये काटने का पहले, पकने का पहले ये आर्टिफिशियल फ्लड ने ये चपट चपट लेगा, तब तो बहुत ही डिफिकल्टीज होता है जनरली।
खत्म कर दिया। तो यानी कि आप जो कह रहे हैं कि हम जिस जगह पे खड़े हैं ये मई मतलब चार से पाँच महीने तक डूबी रहती है,
ये तो exactly not this place but within the surrounding जो लोकेलिटी आप लोग देखा हुआ है, फील्ड जो देखा, जो फार्मिंग फील्ड जो देखा, एग्रीकल्चर फील्ड वो रहता है।
उस जो पीछे से जिस तरफ से हम आ रहे थे,
और इसमें भी आप लोग सुन के शायद ही हैरान हो जाएंगे, इस मार्केट में हम लोग जहाँ खड़ा हूँ यहाँ तो भी एक डेढ़ फुट तक पानी ऐसे आ जाता है।
आ जाता है।
जब जनरली ये ये सिचुएशन आता है, ये फ्लड आ जाता है, ये नियर बाय रिवर्स है, and specially when the water comes from the Bhutan, what I find that uh, it is a very much panicky that uh, Bhutan is leaving their waters, draining out their waters, तब तो इस एरिया का हालत खूब ही खराब हो जाता है।
hmm, hmm. अच्छा,
ये और एक साल में हम लोग तो वो सात आठ बार करके सफ़र करता हूँ, सात आठ बार।
सात आठ बार। अच्छा, आपका नाम क्या है सर?
मेरा नाम अबुल कलाम आज़ाद है।
आ, आप यहीं के रहने वाले हैं और क्या काम करते हैं आप?
जी हाँ, मैं यही कह रहा हूँ। मैं एक्चुअली एक हॉस्पिटल में काम करता हूँ, ब्लॉक डाटा मैनेजर।
हम्म,
अभी हमारा जो प्रॉब्लम है, एक्चुअली सर ने बताया कि हमारा जो रोड का प्रॉब्लम, ये रोज़ का प्रॉब्लम है, हर महीने हर ईयर का प्रॉब्लम है। हर, हमारा जो ये जोनिया का रोड जो रोड है हाउली से, वो फोर्थ असम टास्क फोर्स से जो शुरू होता है, उस इलाका लगभग 200 मीटर हर ईयर तो आ, डूब रहता है, टू थ्री फीट तक तो पानी के नीचे रहता है। तो हमारा जो इतना वास्ट इलाका ये सब का प्रॉब्लम होता है कि हम बाहर नहीं जा सकते।
हम्म।
तो हर ईयर वो देख रहे हैं, सरकार देख रहे हैं, लेकिन इसमें कोई कोई व्यवस्था नहीं हुआ अभी तक।
हम्म।
तो इसके लिए हम आ,
तो आपको क्या लगता है कि इसका, न, जैसे मैं सर से ही पूछूँगा कि इसका जो अ, इलाज है, जो इसका उपाय है, वो अ, क्या है, इसका उपाय क्या है?
ये जनरली ये जो फ्लड के बारे में बात किया, वो अगर प्रॉपर कैनलाइज किया जाएगा तो, और जितना रोड न्यूली कंस्ट्रक्टेड हो रहा है, और ये अगर प्रॉपर कल्वर्ट सिस्टम रहेंगे तो देन तो पानी नीचे चला जाएगा। पहले ऐसे नहीं था, जैसे थर्टी फोर्टी इयर्स पहले पानी आता था और चला जाता था।
अच्छा।
अभी ड्यू टू ऐसे नॉन ड्रेनेज सिस्टम जो है मेनली, और ये using no culverts on the road, उसी में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है।
जो यहाँ पे लेकिन आप लोग तो ब- मतलब ये समस्या आपने अ, कहा बहुत पुरानी है, यहाँ पे कई सरकारें आई, अभी नई सरकार आके आ, यहाँ पे, तो आपको नहीं लगता कि मतलब कोई चाहता तो इसका इसे सॉल्व कर सकता, सॉर्ट आउट कर सकता था, लेकिन
डेफिनेटली हम लोग तो सोचता हूँ जितना scheme आता है सेंट्रल government जितना scheme फार्मूलेट कर रहा है, इवन स्टेट government में, स्टेट government भी बारी बारी में आके बहुत कुछ बोलता है जो हम लोग ये करेंगे वो कर, चाहे तो वो लोग तो कोई भी बजट अलॉट करवा के ये तो डेफिनेटली कर सकता है।
कोई भी पार्टी, Congress हो, BJP हो, जिसने यहाँ सरकार चलाई वो इस्तेमाल कर
कोई भी जो भी सरकार में ये आए, पावर में आए, वो तो कर सकता है करने से, इट्स नथिंग इम्पॉसिबल.
हम्म, हम्म। और ये ये तो वो इशू है जो कि अ, यहाँ पे लोकल इश्यूज हैं। एक जो इम्पोज इश्यूज हैं जिन, और दूसरी चीज़ की यहाँ पे जिनका असर भी रहा है, जब हमने जब दिल्ली से का और एनआरसी की बात चलती थी और लोग हम वहाँ पे सुनते थे कि सबसे ज़्यादा जहाँ जो विरोध हुआ उनमें से असम एक राज्य था। जैसे हम वहाँ पे चाबुआ में थे, रिपोर्ट करने गए थे, वहाँ पे हमको वो जला हुआ घर दिखा जो अ, सिटिंग MLA थे वहाँ पे, उनका घर जला दिया। इस बार उनको टिकट भी वहाँ से नहीं मिला, उनको दूसरी जगह से टिकट दिया। उसका यहाँ पे मतलब कितना असर रहा, कैसा असर रहा और क्या जो प्रोसेस है, कहाँ से पहले एनआरसी पे आते हैं, एनआरसी का यहाँ पे क्या असर रहा और उसके बारे में ज़रा।
देखिए, एनआरसी का बात जब भी करता है, ये एथनिक मुस्लिम ग्रुप्स जो है इधर, वो लोग का तो दिल कपना शुरू हो जाता है, क्योंकि इतना सफरिंग्स एवरीबॉडी हैज़ फेस्ड, ये तो बोलने में बहुत टाइम ही लगेगा, लेकिन संक्षिप्त में यही बोलना चाहता हूँ, एनआरसी हम लोगों के लिए भी, स्पेशली मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के लिए एक बहुत ही चुनौती था, और इतना पीपल वर फ्राइटेंड दैट अगर नाम इसमें हम लोग का नहीं आए तो We are having all the documents, proper documents. In spite of having all the documents, ऐसे देखा गया जे बहुत सा वैलिड डॉक्यूमेंट्स भी रिजेक्ट करने का कोशिश किया गया था, इसीलिए हम लोग बहुत ही पैनिक ही था। और this fellows, they are actually they have been suffering from 1979। और जब ये एनआरसी का ये आ गया, जो भी डॉक्यूमेंट्स पहले ये किया था सरकार ने, ये, ये, ये डॉक्यूमेंट दिखाने से हो जाएगा, उसी हिसाब से प्रिपरेशन लेने का बाद भी देखा गया जे नहीं, कोई कोई डॉक्यूमेंट्स के ऊपर ज़्यादा वो लोग ये दिया, कंसंट्रेट किया उसे ये चाहिए ही चाहिए बोल के, तब तो वो within few times within stipulated period वो निकलना बहुत ही मुसीबत हो गया था। पब्लिक को एक जगह से बहुत दूर जाना पड़ा। कोई सपोज शिवसागर से, शिवसागर में टेम्परेरी काम करता है, इधर आके पाँच सात दिन वो लोग रह के बहुत पैसा वगैरह खर्चा करके कोई एफिडेविट कराना है, कुछ कराना है, तो उसमें अनड्यू पैसा खर्चा का भी एक बात हुआ था। और एनआरसी में सबसे बड़ा बात हुआ था जैसे ऑल ऑफ ए सडन किसी का नाम आ जाएगा, मेरा घर में सात आदमी है, we are permanently inhabitant of India, लेकिन ऐसे आ जाएगा जो मेरा एक लड़की का नाम आ जाएगा जो ही इज डाउटफुल, उनके लिए आप कुछ ये कीजिए।
मतलब आपकी, आपने एयरफोर्स में सर्व किया, आपकी लड़की का नाम भी एनआरसी की लिस्ट में आपको वो डाउटफुल लिस्ट में आया।
हाँ। हाँ, मेरा एक लड़की है, वो इसी इधर ही से, जन्म तो इधर ही है, इवन मेरा फादर का जन्म भी इधर ही है, फिर भी लड़की का ऐसा आ गया कोई सम अननोन पर्सन।
लेकिन ये, ये कैसे हुआ कि जब आपका सारा परिवार एक मतलब वैलिड डॉक्यूमेंट्स के साथ उस लिस्ट में है, तो सिर्फ आपकी बेटी का नाम उस लिस्ट में कैसे नहीं?
यही तो सबसे बड़ा ड्रामा है, यही तो समझ में नहीं आता है। Not only in my home, ऐसे मैक्सिमम आपको देखेंगे तो एक घर में दस आदमी का सब ठीक है, एक आदमी नहीं तो दो आदमी का वो डॉक्यूमेंट्स ठीक नहीं है। Whereas in that documents, especially educational document में फादर का नाम भी लिखा हुआ है, मदर का भी नाम लिखा हुआ है, फिर भी इतना परेशानी आ गया। एक आदमी इस स्टेट, इस डिस्ट्रिक्ट से दरंग जाना पड़ा, कोई शिवसागर जाना पड़ा ये करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए।
आपकी बेटी का जो मैटर था, जो उस लिस्ट में, जो रजिस्टर में नेशनल आर एनआरसी, वो कैसे सॉल्व हुआ?
वो बाद में जो वैलिड डॉक्यूमेंट्स हम लोग लेके गया, वो लोग देखा और वो लोग भी देख के बोलता है, हंस दिया। वो लोग में हंसना शुरू कर दिया, ये तो सब है, फिर भी आपका कैसे नाम आ गया? बोले that is only the magic, we are also not understanding. बाद में वो कागज़ देखा और बाकी अभी ठीक हो गया।
अच्छा, और और लोगों से बात करते हैं कि और क्या-क्या दिक्कतें आई जब एनआरसी सिस्टम चल रहा था उस टाइम पे।
कल।
अ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मुस्ताफिजुर रहमान है।
अच्छा, जो हमने अभी सर से बात की, आप भी यहाँ सुन रहे हैं, उसमें और अगर हम देखें कि आप जो उस सिस्टम पे लोग यहाँ पे किस तरह की दिक्कतें फेस कर रहे थे या किस तरह से सरकार से रियायत थी कि ये जो डॉक्यूमेंटेशन है उसमें आप इस इस तरह की रियायतें हैं, क्या था पूरा प्रोसेस और क्या दिक्कतें थी?
ये एनआरसी का प्रोसेस में ऐसा दिक्कत आया कि ऐसे कि यहाँ का लोगों का जो हियरिंग था, हियरिंग में भेज दिया कहा अपर असम में। यहाँ तो बहुत सारे लोग गरीब है, दिन मजदूरी करता है, चार सौ तीन सौ रुपये मिलता है हाजिरा।
अच्छा, मैं थोड़ा दर्शकों को ये बता दूं कि जब हम अपर असम की बात कहते हैं, क्योंकि आंकड़ों में बात करने से चीज़ समझ में आती है। अभी हम लोअर असम में खड़े हैं और अभी हम बरपेटा में खड़े हैं। ये जब अपर असम कहते हैं तो उसका मतलब डिब्रूगढ़ होता है, है ना? तो अगर यहाँ से किसी को डिब्रूगढ़ जा करके वो अपना हियरिंग करानी पड़े, कितने किलोमीटर का?
छः सौ से सात सौ किलोमीटर दूर यहाँ से।
600 से 700 किलोमीटर। और जैसा सर बता रहे थे कितना टाइम मिलता था?
आपका दस बारह घंटा लग जाता था यहाँ से।
ये नहीं, मतलब कि वो हियरिंग कब पहुंचनी है, नोटिस पहले आता था?
हाँ हाँ नोटिस सर जी परसों आज आ गया नोटिस, कल जाना है या परसों जाना है, ऐसा शॉर्ट टाइम में आ जाता था नोटिस।
हम्म।
मेरे ख्याल से तो वो जानबूझ के ही भेजते थे हैरेसमेंट करने के लिए, मेरे ख्याल में ये आता है।
और हम जब अपर असम में तो वहाँ ये सुनने में आता था कि अपर असम के लोगों को हियरिंग के लिए लोअर असम में यहाँ भेजते थे।
वही बात है, सबको हैरेसमेंट करने के लिए ऐसा है।
और और एक चीज़ और है, जैसे जब हम ये 600-700 किलोमीटर का आंकड़ा सुनते हैं तो सड़कों की हालत या जो वाहन है, सबके निजी वाहन नहीं है, तो वो ऐसी नहीं है कि आपको अगर आज नोटिस आया है कि कल आपको पहुंचना है तो आप उतनी आसानी से पहुंच जाए, ऐसा उतनी आसानी नहीं है।
हाँ।
आसानी नहीं है, आसानी नहीं है। कोई कोई लोग तो ऐसा होता था कि अपना थोड़ा सा जो ज़मीन है वो भी बेच डालता था जाने के लिए, ऐसा भी दिक्कत आया है। गहना वगैरह कुछ भी वो सब बेच देता था, लेकिन उनके पास पैसा नहीं था, इसलिए ऐसा करके भी गया है। और
क्या ऐसा ऐसा भी हुआ कि लोगों ने ज़मीनें बेची और
हाँ, सच में बहुत बहुत सारे जगह पे ऐसे हुआ है कि लोगों ने इतने शॉर्ट टाइम में लोगों के पास पैसा होता नहीं था, तो क्या करे, पैसा कहाँ से लाए, तो ज़मीन बेचना पड़ा, वो भी कम दाम में। ऐसे करके बेच के, ज़मीन जायदाद बेच के रातों रात गाड़ी किराए पे लेके छः सौ सात सौ किलोमीटर किलोमीटर दूरी पर जाना पड़ता था।
अच्छा, जैसे हम यहाँ टाउन में खड़े हैं और नोटिस ऐसा तो नहीं है कि एक परिवार में दो परिवार में आता हो, कई लोगों का एक साथ आता होगा।
हाँ हाँ।
अब जैसे मान लीजिए कि 70-80 लोगों को नोटिस आज आ गया कि हमें कल कल आपको डिब्रूगढ़ हियरिंग में आना है, तो वो सारे 70 80 90 लोग कैसे जाते थे?
एक साथ में बस भाड़ा करके, एक बस किराए पर लेके सब लोग एक साथ जाते थे।
एक बस किराए पे लेते थे और उसका जो
उस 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 टाइम क्या होता था, बवाल मच जाता था कि हम लोगों को नोटिस आया है, कल जाना है या तो परसों जाना है। तो सब लोगों को सब लोग करके मीटिंग करके इकट्ठा हुए, इकट्ठा होके पैसा जमा करके जिनके पास पैसा है तो वो तो दिया था, जिनके पास नहीं था वो ज़मीन जायदाद बेच के पैसा इकट्ठा करके एक साथ गाड़ी किराए पर लेके चला जाते थे। ऐसा दिक्कत था हमें।
अच्छा, ऐसा होता था यहाँ।
जी सर, ऐसा ही होता था, बहुत परेशानी हुआ तब। एनआरसी तो हम भी चाहते हैं, लेकिन सही तरीके से, क्योंकि सरकार तो है ही, सरकार हम लोग को सुविधा दे तो हम लोग क्यों नहीं करेंगे एनआरसी। हम लोग यही का लोग है, यही का बंदा है, इंडिया का लोग ही है, क्यों नहीं करेंगे? हम लोग भी चाहते हैं, लेकिन जो इतना परेशानी में डाल के वो तो मेरे ख्याल से देख के ही करता था ऐसा।
हम्म।
एक घर में तीन बेटा एक बेटी है, वो डैडी मम्मी एक ही है, एक बेटी का नहीं आया या एक बेटा का नहीं आया, क्यों नहीं आया? वो तो सब ठीक है, सब कुछ ठीक है, उसका बर्थ सर्टिफिकेट हो, कुछ स्कूल सर्टिफिकेट हो, डैडी का हो, बीबी का हो, सबका ठीक है, लेकिन एक का नहीं आया। मेरे ख्याल से वो तो जानबूझ के ही काट दिया होगा, क्योंकि डॉक्यूमेंट सब ओके है लेकिन एक का नहीं है, वो कहाँ से आ गया? तो, तो फिर वो मेरा बेटा कैसे हो गया? यही, इसी तरह से है। मेरे ख्याल से वो तो जानबूझ के हरासमेंट करने के लिए ऐसा कर, करा था तब, मेरे ख्याल में ये है।
हम्म। इस तरह की दिक्कतें यहाँ पे आई।
हम्म।
अच्छा, और जब यहाँ पे जो का का जब विरोध प्रदर्शन हुआ, उस समय के क्या हालात थे जब का का विरोध प्रदर्शन हो रहा था और डिब्रूगढ़ और यहाँ भी गुवाहाटी में भी, तो उस समय के क्या हालात थे?
उस समय तो पूरे आसाम के लोग का के अगेंस्ट में था, किसी ने भी सपोर्ट नहीं किया। आसाम में तो आपको देखिए इसके विरोध कर, करते हुए छह लोगों की मौत भी हो गई थी, फायरिंग के दौरान मौत हो गई थी। तो उसी सिलसिले में उसी का को लेकर लोग इस बार अपर असम में हो या लोअर असम में हो, जो वोट है उसी को लेकर इस, इस बार वोट चुनेंगे।
हम्म।
BJP को शायद लोग नहीं देंगे इस बार, क्योंकि का BJP वालों ने लाया था और सारे असम के लोग का का विरोध कर रहे हैं।
लेकिन एक चीज़ और है, जैसे मैं हिमंता बिस्वा शर्मा हैं, वो यहाँ पे बड़े पावरफुल नेता माने जाते हैं BJP का, उन्हें Congress में थे तो भी शैडो सीएम कहते थे, अभी भी कहते हैं कि सीएम एक तरह से वही हैं, भले ही सर्बानंद सोनोवाल हों, ऐसा लोगों ने हमें ज़मीन पे बताया। तो वो कहते हैं कि हम एक करेक्टेड एनआरसी लाएंगे, तो क्या करेक्टेड एनआरसी का कितना असर होगा? जो ये कहते हैं उसका वोटर्स पे असर है?
हाँ, वोटर्स पे हंड्रेड परसेंट असर है। ये करेक्टेड एनआरसी कैसे लाएंगे? हम देखिए, हम भारतीय है, हम भारतीय लोगों को अभी डॉक्यूमेंट शो करना पड़ रहा है कि तुम अगर तुम्हारे पास डॉक्यूमेंट है तो तुम भारत में रह सकते हो। और जो बाहर के लोग हैं, जो बांग्लादेश से आ रहा है, उन लोगों के लिए कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए। वो लोग हिंदू है, बंगाली हिंदू है, उन लोगों को इंडिया में बिना डॉक्यूमेंट्स के ही आपका सिटीजनशिप दे रहा है। और हम यहाँ पर इंडियन है, ऑलरेडी यहाँ पर है, हमारा जन्म यहाँ पर हुआ, हमारे पिताजी का जन्म यहाँ पर ही हुआ, लेकिन हमें अभी डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ रहा है। ये कैसा का है, ये कैसा कानून है? हिमंत बिस्वा शर्मा का BJP कैसे कैसा कानून है? हम कैसे मानेंगे इसको? हम नहीं मानेंगे इसका, हम इसका विरोध करते हैं। कहा का हमें कहा नहीं चाहिए।
एक चीज़ और है, जैसे हमने इलेक्शन में हमारी दो टीमें थी, हम लोग अपर असम से और फिर सब कुछ होते हुए अभी लास्ट पॉइंट पे खड़े हैं, दो तीन दिन के अंदर शायद असम से बाहर होंगे। तो लोग कह रहे हैं कि जब कोरोना का वक्त आया, कोविड से पहले का का असर वोटर्स पे बहुत ज़्यादा था, लोग मोटिवेटेड थे, लोग कह रहे थे कि हम आ, मतलब इलेक्शन अब आने ही वाले हैं उस वक्त। लेकिन जब हम उसमें घूमे, हो सकता है हमने हमारी ऑब्जर्वेंस में कोई कमी हो, लेकिन हमारी दो टीमें थी, उसमें का का अपर असम में और खासकर बराक वैली का थोड़ा इलाका छोड़ दिया जाए तो उतना असर दिखाई नहीं दे रहा है। अब तो लोग कह रहे हैं कि कोविड ने थोड़ा माइल्ड कर दिया, कोविड से लोग थोड़ा भूल गए, ऐसा हुआ है क्या?
जी जी जी, एक सही बात है, क्योंकि थोड़ा टाइम भी हो गया है। अभी इधर पकड़ लीजिए कि इशू जो इलेक्शन का इशू होगा, अभी सारा चीज़ों का दाम बढ़ रहा है, बढ़ गया है ऑलरेडी। पहले तो ऐसा नहीं था। अभी गैस दे रहा है, फ्री में दिया है गैस, ठीक है, मान लिया फ्री में दे दिया, बहुत अच्छा बात है, गरीबों के लिए भी बहुत अच्छा है। लेकिन उसको गैस सिलेंडर तो दे दिया फ्री में, उसको गैस भराने के लिए जाएंगे कितना चाहिए, आठ सौ पचास रुपया। एक गरीब बंदा आठ सौ पचास रुपया कहाँ से लाएगा? उसका रोजी रोटी नहीं चलता है ठीक से, तो फिर वो कैसे लाएगा? ये भी एक इशू है। पेट्रोल का दाम ज़्यादा हो गया, डीजल का दाम ज़्यादा हो गया, हर सामान का दाम ज़्यादा हो गया। पहले तो ऐसा नहीं था, पहले ऐसा नहीं था। ठीक है, चावल तो फ्री दे रहा है, फ्री दे रहा है, लेकिन उसको पका के खाएंगे किस चीज़ से?
हम्म।
तेल चाहिए उसमें, मीठा तेल जो सरसों का तेल बोलता है उसको, उसको चाहिए, उसका दाम कितना बढ़ा दिया, गरीब लोग खरीद नहीं सकता है इसे इतना दामों में। दाल का बात लीजिए, उसका भी बहुत दाम बढ़ गया है, तो फिर कैसे चलेगा? एक साइड में दे दिया फ्री, दूसरे साइड से पकड़ रहा है बस। और भी बहुत समस्या है। टोल गेट का सोचिए, कितना कितना टोल गेट है। आप यहाँ से गुवाहाटी जाएंगे, दो दो टोल गेट पर, एक एक टोल गेट कोई ना कहीं मिलेगा ही, बंगाईगांव तक जाएगा, जाएंगे तो फिर एक टोल गेट पर मिलेगा। हर तरह से लूट रहा है। और तो और ये देश का तो सारा सामान बिके रहा है मोदी सरकार।
जीएसटी क्या बोलो जीएसटी के बारे में बोलो।
बताइए आप, ये क्यों आप बोलिए, आप भी आए हैं, आप बोलिए, आगे आइए।
हाँ हाँ बोलिए। मैं मोहम्मद ख्वाजा मोइनुद्दीन।
क्या नाम है आपका? अच्छा, आप यहाँ पे यहीं के रहने वाले?
मैं यही क्या रहने वाला हूँ। मेरा छोटा सा एक स्टो, स्टोर्स है।
आपका
हाँ हाँ और गिफ्ट आइटम का है।
आपका स्टोर है, किस चीज़ का स्टोर है? गिफ्ट आइटम का स्टोर आपका यहाँ बरपेटा मार्केट में है।
बरपेटा ये हाँ सल्टा बाज़ार में है।
अच्छा, क्या कहना चाह रहे हैं?
मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये हमारा छोटा सा बिजनेस है और छोटा सा बिजनेस पहले जीएसटी से पहले बहुत अच्छी तरह चलता था।
हम्म।
अभी जो जीएसटी लागू हुआ है उसके बाद समझिए सारे के सारा बिजनेस ख़त्म हो गया। ना कोई माल वहाँ से ला सकते हैं और जीएसटी देना पड़ता है और जीएसटी देने देकर यहाँ जो माल आएगा उसका जितना कीमत हो गया वो मार्केट में उतना रेट बेच नहीं सकता। वो प्रॉब्लम हो गया बहुत।
अच्छा, जैसे देखिए हमारे जो दर्शक हैं उसमें अभी जो फिलहाल अगर कोई देख रहा होगा, उसकी दुकान नहीं है, वो सामान नहीं लाता, उसे जीएसटी का उतना पता नहीं है।
हाँ। हाँ बोलिए। हम्म,
थोड़ा सा हम इसको और अ, सरल करके समझते हैं।
हाँ।
जैसे आप, आपकी यहाँ पे एक स्टोर है, आपका स्टोर है अ, गिफ्ट शॉप का।
हाँ। हाँ गिफ्ट सबका है।
तो जब जीएसटी नहीं थी तब और जब अब जीएसटी है तब, थोड़ा शुरुआत से बताइए कि समस्याएं कहाँ आती हैं।
हम्म।
जैसे आप सामान लेने गए, सामान लेने में समस्या कहाँ आती है, बिल देने में समस्या, थोड़ा विस्तार से समझिए कि आपको दिक्कत कहाँ आती है।
दिक्कत यही है कि जो जीएसटी नहीं था तब हमारा छोटा सा कैपिटल से हमारा बिजनेस चल जाता था और अभी हाँ चल जाता चलता था।
हाँ। थोड़े पैसों से आपका काम चलता था।
अभी जो आपका जीएसटी का वो जो ये सिलसिला आ गया उसमें आप पाँच हज़ार का माल दिल्ली से या कलकत्ता से नहीं ला सकेगा, कम से कम आपका पचास या लाख रुपया का कैपिटल लगेगा।
ऐसा क्यों?
ऐसा क्योंकि वो आपका जो जीएसटी भरना पड़ेगा थोड़ी सी सामान में वो कंप्लीट नहीं होगा।
इस पे मैं चाहता हूँ कि हमारे साथ एक्सपर्ट खुद ही मौजूद हैं। सर ने लास्ट जो डिपार्टमेंट है जीएसटी का, सर आप भी यहाँ आ जाइए। तो थोड़ा दोनों लोगों से, एक व्यापारी हैं, एक जीएसटी के अधिकारी हैं जो अभी अभी लास्ट डिपार्टमेंट रिटायर किए हैं, पिछले साल ही आप जीएसटी डिपार्टमेंट से रिटायर किए।
हाँ जी।
तो पहले आप बताइए, पहले व्यापारी की सुनते हैं फिर एक्सपर्ट की सुनेंगे।
बोलिए।
हाँ, तो आपका, आप कह रहे थे कि कम दाम में पहले सामान ले आ पाते थे, अब ज़्यादा दाम देना पड़ा।
खरीदता था हाँ, अब ज़्यादा दाम है। तो अभी जो दिक्कत है यह है कि अगर जीएसटी पहले तो शुरू नहीं हुआ तब तो कम कीमत में वस्तु हम छेल सकता बेच सकता था। अभी जो वही सामान हम जीएसटी से और जो कुरियर और अगैरह वगैरह बहुत खर्चा है वो सब सारा मिला के एक चीज चीज़ हम वहाँ अगर एक सौ रुपया में खरीदता तो यह हम एक सौ बीस रुपया में उसको हम बेच सकता।
अच्छा,
और अभी जो वही चीज़ आप एक सौ बीस रुपये यहाँ पड़ेगा तो वही एक सौ बीस रुपया का चीज़ आदमी डेढ़ सौ रुपया दो सौ रुपया कैसे लेगा? वो तो सब पब्लिक का पॉकेट से जाएगा पैसा।
मतलब आपका कहना है कि जीएसटी लगने से सामान का दाम भी बढ़ जाता है, तो उस वजह से लोग कम लेते हैं तो धंधा कम होता है।
बढ़ गया। हाँ सर, कम लेते हैं, धंधा कमाते हैं, बिजनेस नहीं चलते।
अच्छा, जीएसटी चुकाने का जो सिस्टम रहता है क्या वो कॉम्प्लिकेटेड है, क्या वो उसमें दिक्कत होती है वो भरने में?
वो भी तो बहुत वो, हो, वो भी दिक्कत होती है सर। अगर इनकम ही नहीं होगा, आपके पास पैसे नहीं होगा, वो सब आप जो जीएसटी का जो आपका फाइल वो कैसे वेरीफाई करेगा?
हम्म।
बहुत दिक्कत हो रहा है अभी।
सर, अब आप एज एन एक्सपर्ट हमें बताइए कि ये जो व्यापारी बता रहे हैं कि ऐसी ऐसी दिक्कतें हैं, वो किस तरह से शुरू होती हैं और कैसे वो डील होती हैं?
So see, actually it was a good move from the central government, लेकिन ये थोड़ा हेस्टिली इम्पोज किया गया। ये अगर और दो साल करीब ये करके पहले इंट्रोडक्शन होने का पहले अगर पब्लिक को जानकारी देता तो, ट्रेडर्स को, बिजनेसमैन को अच्छा जानकारी देता तो और सजेशन वगैरह लेता तो देन ये हो सकता है अभी जो जिस सिस्टम में चल रहा है it is a complicated system no doubt, इससे थोड़ा सिंप्लीफाइड मैनर में ये शुरू कर सकता था। इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत हुआ जो रूट लेवल का जो बिजनेसमैन है, दे आर मोस्टली इलिटरेट और इतना बिजनेस का एक्सपीरियंस भी नहीं है। उन लोग अगर इसका हिसाब रखना है और कैसे क्रेडिट लेना है, कैसे सामान खरीद करके उसमें जो टैक्स दिया हुआ है और नया सामान बेच के उसका साथ एडजस्ट करना है, ये प्रोसेस के लिए तो they can not do themselves. इसके लिए तो कोई एक्सपर्ट रखना पड़ता है। वह एक्सपर्ट भी आजकल ऐसे है, इन लोग से ये जो टीनी मीगर बिजनेसमैन है, इन लोग से दो तीन हज़ार रुपया उनको मेंटेनेंस के लिए देना पड़ रहा है।
चार्ज।
ये भी एक भारी लॉस है इन लोग का। और जब से ये इंट्रोड्यूस हो गया, ये लोग सामान खरीदने के लिए वही ऑथोराइज शॉप में जाना पड़ता है जहाँ टैक्स इनवॉइस वगैरह इशू होता है। वो लोग भी थोड़ा बहुत आइटम्स लेने का टाइम इतना इन लोग के ऊपर ध्यान नहीं देता है। ये भी एक डिफ़िकल्टीज है। मेरा ख्याल में और एक डिफ़िकल्टीज है, एक ही आदमी जैसे ये प्रोविजनल शॉप्स वगैरह में वेराइटीज़ ऑफ आइटम्स का रेट अलग अलग है जीएसटी, वो इन लोग को समझ में मैं बहुत देर लगता है। और वो लोग अगर लोकल कोई एक्सपर्ट को लिखने के लिए अकाउंट मेंटेन करने के लिए रखना चाहता है तो वो उसमें भी बहुत दिक्कत आ जाता है, क्योंकि every now and then rules and regulations are being varied, थोड़ा चेंज होते ही जा रहा है। ये चेंज भी इतना लेटेस्ट चेंज ये करने का ये लोअर लेवल का आदमी जो लेस एक्सपीरियंस्ड आदमी है other than C S and all, बहुत ही दिक्कत होता है। इसीलिए इन लोग का इसका दिक्कत ये होना पड़ रहा है, भरना ये इसका जो लॉस भरना पड़ रहा है।
यानी ये सरल करने की आवश्यकता है, आप ऐसा कह रहे हैं।
सरल करने का आवश्यक है। स्पेशली मैं कहना चाहूँगा जो अभी बहुत सा रेट में चल रहा है, five percent, twelve percent, eight percent, eighteen percent, then twenty eight percent, ये अगर सरल करके दो रेट में लाए तो वो बहुत ही अच्छा होगा।
हम्म।
Five and twelve preferably I would like to say, तब थोड़ा ये होगा, बाइफर्केशन भी अच्छा होगा। नहीं तो एक ही दुकान में आ, किसी का फाइव परसेंट भी है, किसी का एट्टीन परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है, अकाउंट में भी दिक्कत होता है और जानकारी में भी दिक्कत होता है लोग का।
अच्छा ये बताइए जी,
सर सर सही सर बहुत अच्छा बोला है। सर सर ने जो बोला है और सर बोला है कि जो हमारा जैसा हमारा लेवल का जो दुकानदार है उसके लिए बहुत दिक्कत हो रहा है, और जो हमारा जो ऊपर का लेवल का दुकानदार है जो उसके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि हमारा जैसा लेवल का आदमी को समझना भी बहुत दिक्कत हो रहा है। और आपका जो जीएसटी का है, बड़े लेवल का दुकानदार है, उसके लिए
बड़े लेवल का दुकान, लेकिन लेकिन एक चीज़ है, जैसे छः तारीख को जब वोट होगा तो आप भी वोट डालेंगे और एक बड़े लेवल का दुकानदार भी वोट डालेगा।
हाँ।
जिसे जीएसटी समझ में आती है वो भी वोट डालेगा, जिसे जीएसटी समझ में नहीं आती वो भी वोट डालेगा। तो जिसे जीएसटी समझ में नहीं आती, यानी आपको, आप कह रहे हैं कि आपको समझ में नहीं आती, आप जब छः तारीख को वोट डालेंगे तो आपके दिमाग में ये इशू रहेगा क्या कि इस जीएसटी के कॉम्प्लिकेशन, जीएसटी की मुश्किल की वजह से मेरी दुकान की जो बेचने और ख़रीदने की वो कम हो गई और मेरा धंधा कम हो गया, रहेगा आपके दिमाग में ये?
बहुत हाँ। हाँ तो वो तो ज़रूर रहेगा, लेकिन हम जब वोट डालने के लिए जाएंगे तब तो सोचना अलग बात है, हम वो सोच के ही वोट डालेंगे, उस टाइम देखा जाएगा हम क्या करें।
हम्म। उस टाइम देखेंगे।
हाँ उसी टाइम देखेंगे।
अच्छा ठीक है, चलिए आप कह रहे हो उस टाइम। अब एक चीज़ और सर बात कर लेते हैं, जैसे अभी आपने बात की कि बहुत लोअर लेवल पे उतनी लिटरेसी नहीं है कि लोग जीएसटी को समझ सकें। अभी कुछ दिन पहले हमने यहाँ AIUDF चीफ बदरुद्दीन अजमल का इंटरव्यू किया था, हमारे यहाँ Lallantop ने इंटरव्यू किया था, उसमें उन्होंने लिटरेसी पे एक बात कही थी। उन्होंने कहा था कि भाई आप जो हिमंता बिस्वा शर्मा हैं वो कहते हैं कि मदरसों को हम सरकारी फंडिंग नहीं देंगे क्योंकि वहाँ कुरान पढ़ाए, तो सरकारी फंड से हम कुरान नहीं पढ़ाएंगे। उनका ये कहना है कि बाकी स्कूल के तो जो पैटर्न है वो तो एक ही जैसे होते हैं, उसमें सिर्फ कुरान अलग से होती है। दूसरी चीज़ फिर उसमें वो कहते हैं कि लिटरेसी के लिए अगर वो कहते हैं तो फिर उसको सपोर्ट क्यों नहीं करते? तो इस चीज़ पे, और क्योंकि मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आप तो लाइव एग्जांपल हैं, आपने इतनी, आपने पढ़ाई करके इतने ज़्यादा डिपार्टमेंट्स में सर्व किया है, आपसे अच्छा कौन बता पाएगा कि इस, मतलब इस पॉइंट पे कम्युनिटी एजुकेशन की बात में कैसे लगता है कि government कैसे उसको इन्फोर्स कर सकती है, कोई भी हो?
से इनफैक्ट ये जो मदरसा एजुकेशन का बारे में आप पूछ रहा है, ये बहुत ही हम लोग के लिए एक बहुत बड़ा खेद है, क्योंकि जो फ्रॉम टाइम इमेमोरियल ये चल रहा था, जो एजुकेशन में अरबिक सब्जेक्ट इंक्लूजन था और दो चार subject, it is of course ये सब्जेक्ट ही है। Exactly we can not say that this is religious subject, क्योंकि ये इंडिया में भी बहुत सा यूनिवर्सिटी में ये फारसी वगैरह लेके सब्जेक्ट चल रहा है। ये इसमें बहुत ही बड़ा धक्का लगा और माइनॉरिटी कम्युनिटी जो स्पेशली फ्रॉम मुस्लिम कम्युनिटी, इन लोग के लिए एक बड़ा सा धक्का लगा जो ये समटाइम्स BJP वाला ऐसे हो सकता है ये पर्पसली कर रहा है, इंटेंशनली ये कर रहा है, क्योंकि मदरसा का जो शिक्षा ये अगर वेनिश किया जाए तो मुस्लिम लोग का थोड़ा बहु, बहुत ही लॉस होगा और इसमें मुस्लिम लोग थोड़ा दिल में लोग का चोट भी पहुंचाएगा। Intentionally most probably they are doing this, क्योंकि इतना साल से अगर मदरसा में ये शिक्षा चल रहा है तो अरबिक शिक्षा चल रहा है, इसमें मैं सोचता हूँ इंडियन एजुकेशन सिस्टम में प्रोग्रेस में कोई बाधा नहीं आया, there is no hindrance at all. और इसमें हम लोग का एक अच्छा कम्युनिटी के लिए अच्छा होता था जो हम लोग का रिलीजन के बारे में भी थोड़ा बहुत हम लोग ये करता था, but main aim was that will be generally educated और हम लोग ऐसे ही एक सर्विस ढूंढ लो जो जनरल नेचर का है।
एक हमने इसी इंटरव्यू के बाद हिमंता बिस्वा शर्मा का भी इंटरव्यू किया कल या परसों, मुझे याद नहीं, परसों किया था हमने Rashid, परसों किया था हमने, परसों हिमंता बिस्वा शर्मा का इंटरव्यू किया। उनसे जब ये पूछा कि बदरुद्दीन ऐसा कह रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं उनको मुल्ला और मौलवी बनाने की जगह साइंटिस्ट, मैथमेटिशियन, इंजीनियर बनाना चाहता हूँ, तो इसमें कहाँ कमी है मेरी सोच में? हिमंता बिस्वा शर्मा का ये कहना है। आप इस पे क्या कहते हैं?
नहीं, हम ऐसे हम लोग देखा, हम लोग ये, ये मदरसा में एजुकेशन लेके, because in all the madrasa general education is there, it is very much there, उसमें थोड़ा बहुत अरबिक लिटरेसी का ज्ञान लेके ये नहीं कि वो इंजीनियर नहीं हो पाएंगे और डॉक्टर नहीं हो पाएंगे। ऐसे देखा गया बहुत सा genius students they are educated in madrasa institution, बाद में वो लोग डॉक्टर भी हुआ, इंजीनियर भी हुआ। सो इसमें कोई हिंड्रेंस नहीं है। जैसे अपना आप जैसे बोला, हिमंत शर्मा जी ने बताया जो इसमें इंजीनियर बनाऊंगा इसीलिए मदरसा हम लोग ये वेनिश करके दे। मदरसा में पढ़ के कोई इंजीनियर नहीं हो सकता है, ये तो कभी नहीं हो सकता है। मदरसा में पढ़ के भी वो लोग they can shine a lot.
अच्छा।
अच्छा, एक और यहाँ पे टॉपिक है जो यहाँ पे लोगों से बात करनी थी, हम जब आए थे तब भी बात कही गई थी कि उस पर भी बात करेंगे। यानी वापस एनआरसी के डी वोटर एक जो है, पहले तो आप जो है हमारे जो देखने वाले हैं उन्हें ये बताइए कि डी वोटर का यहाँ पे आम समझ में आ, क्या उसका अर्थ होता है D voter?
Sir D voter जो होता है, कोई नया कोई बंदा अगर उसको कोई डी वोटर बनाया तो वो लोग तो बहुत परेशानी में पड़ जाता है कि doubtful yes yes doubtful doubtful
डी वोटर मतलब D for doubtful, doubtful voter के वो उनके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स नहीं है, ये भी नहीं कहा गया है, ये भी नहीं कहा गया, डाउटफुल वोटर्स हैं उनको डी वोटर कहते हैं।
सिर्फ सिर्फ डी वोटर करा देता है। तो एक बात समझने की कोशिश कीजिए कि डी वोटर डाउटफुल जो क्या हमारा जो सिटीजनशिप है ओनली असम में है, सारा इंडिया में कोई भी नहीं मिलेगा D voter doubtful doubtful citizenship. तो ये कैसा है कि डाउटफुल सिटीजनशिप ओनली असम में ही रहते हैं, बाकी स्टेट में रह सकते हैं, हो सकते हैं, लेकिन वहाँ नहीं हो, हो रहा है। और एक बात है कि डी वोटर बनाया जाता है लेकिन कौन बना रहा है इसका कोई आ, निकल के नहीं आता। अगर कोई पूछे कि डी वोटर कौन बनाया तो इसे कोई आंसर नहीं मिलता है। ये सबसे बड़ा इशू है। तो अगर वेरीफाई करे तो उसके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स है, तो उसके।
क्या ये डी वोटर्स जैसा सर बता रहे हैं उस उस तरह से यहाँ पे अर्थ रखता है?
अर्थ रखता है सबसे। देखिए एनआरसी के मामले में भी जो आपका हियरिंग के लिए बुलाता था, वो कोई इशू है ऐसा कि उनको ऐसा है कि उसमें वो एनआरसी में वो फिट नहीं है, डाउट है, किसी ने केस कर दिया कि उसके बारे में ऐसा है कि वो डाउट लग रहा है, केस किया, किसने केस किया वो तो जानना है मेरे को।
हम्म
मेरे को अगर वो बोल दिया कि ये डाउटफुल है, मेरे बारे में किसने ये किया, केस किया, तो उसका तो जवाब देना पड़ेगा मेरे को। लेकिन किसने किया वो तो मेरे बारे में जानता ही नहीं है। ऐसे ही फोकट में किसी का नाम घुसा दिया। हम लोग एक बार उठाए थे बात, क्योंकि मेरे को डाउटफुल बताया, किसने बताया, किसने जांच किया मेरे को, मेरा डॉक्यूमेंट्स है क्या नहीं है, मैं यही का हूँ या बांग्लादेश से आया हूँ या पाकिस्तान से आया हूँ, कोई कोई जगह से भी आया हूँ, किसने बताया, वो उसने वेरीफाई किया था क्या? हमारा लोकल थाना है, एसपी है, सब कुछ भी है इधर, वो सब कोई कोई बात नहीं। एक बंदा बोल दिया कि वो डिवोटर ये डाउटफुल है, हो गया डाउटफुल, ये कैसा कैसा आइन है ये सब BJP का।
और फिर उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद क्या हुआ, जाना पड़ता था हम लोगों को।
हियरिंग के लिए जाना पड़ता।
हियरिंग के लिए जाना पड़ता था, बाध्य है हम लोग, जोर जबरदस्ती जाना पड़ता। नहीं गया तो फिर भी दिक्कत, जेल में डाल देगा, डिटेंशन कैंप में ले जाएगा, ऐसा बात है। लेकिन जो सही बात है वो नहीं समझ रहा है कोई। ऊपर ऊपर मोहल्ले का जो लोग है, वो बड़ा बड़ा ऑफिसर है, कोई भी है, वो लोग भी नहीं सुन रहा है। BJP सरकार उन लोगों का मकसद एक ही है, क्योंकि हिंदुस्तान में मुसलमान को हेरेसमेंट करना है मेरे ख्याल से। ये जो प्रोसेस उन लोगों ने किया है, सब सब लोग समझता है, सब लोग समझता है कि ये तो कैसा बात हो गया। मैं आपको बारे में बोल दिया कि आप डाउटफुल है, हो गया क्या वो आप मान लेंगे, आप मान लेंगे, फिर भी ज़ोर ज़बरदस्ती होता है ये सब। ये जो हेरेसमेंट करने के लिए ये सब किया है।
अच्छा, एक चीज़ और, जैसे आप अपना जब 2016 में आपने लोकल विधायक यहाँ पे जो जो दो जो लोकल विधायक चुने गए, तो एक चीज़ होती है कि जैसे मैं सुन रहा हूँ कि सबको अचानक से 600-700 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था, बस इकट्ठी करनी पड़ती थी, उसमें आपके जो सिटिंग MLA हैं अभी, वो कितनी मदद करते थे?
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। उनका तो AGP से था वो, AGP का MLA है,
हम्म। असम गण परिषद की हम बात कर रहे हैं जो BJP के साथ अलायंस में थी, अभी BJP के साथ अलायंस में, उनको ही इस बार सीट ये फिर से मिली है।
असम गण परिषद का, ठीक है, हाँ हाँ, अलायंस है, फिर से टिकट मिला है। हम अभी जो पाँच साल बीत बीत गया, हमारे इलाका में अभी तक आया नहीं था, Muslim Area में आया नहीं था।
हम्म।
उन लोगों का एरिया में जाके देखिए, हर रास्ता घाट जितना है सब पक्का कर दिया, सब ओके है। लेकिन हमारे यहाँ एक बार भी नहीं आया। उस दिन आया था, यहीं पर कोई ए, उनका ऑफिस था, उद्बोधन करने के लिए आया था। एक बंदा ने पूछा भी था कि आप इतने साल कहाँ थे, आज आ गया, जो रास्ते से आया है आप ये इस रास्ते के बारे में आप कुछ भी नहीं किया। उसने MLA ने जवाब नहीं दिया, कोई भाग गया वहाँ से। ऐसा बात है। हम लोगों को जब वोट आता है तब आता है, मालिश करने के लिए आ जाता है, क्या दर्द है क्या है। आजकल लोग जागृत हो गया है, सब समझता है, इन लोगों का बात सब समझता है। इसलिए इस बार बहुत सोच समझ के ही वोट देगा लोग इस इलेक्शन में।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ और है कि पिछली बार जब यहाँ पे जो माइनॉरिटी मेजॉरिटी का जो अनुपात है उसमें माइनॉरिटीज़ ज़्यादा हैं वोट के नंबर्स में, है ना, तो उसके बावजूद यहाँ पे ये जीते, क्या इसलिए क्योंकि AIUDF और Congress दोनों अलग-अलग लड़े थे?
जी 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 जी, ये तो बहुत साल से एक एक साथ जूझना था, मिल के जूझना था।
हम्म।
ये वो हाईकमांड का जो बात है, उन लोगों का ये थोड़ा देरी हो गया, लेकिन हो गया, इस बार हो गया। अगर एक साथ होता तो फिर कभी भी असम गण परिषद नहीं जा सकता था यहाँ से, कभी भी नहीं, क्योंकि इधर Congress इधर AIUDF, दोनों का बटारा हो जाता था।
करेक्ट,
मुस्लिम का वोट ज़्यादा है ठीक है, लेकिन उधर भाग हो गया तो फिर ऑटोमेटिक असम गण परिषद जीत गया।
वो जीत गया।
जी जी।
यही यही मसला है। इस बार नहीं होगा मेरे ख्याल से, इस बार इस बार नहीं होगा, कोई कॉन्टेस्ट ही नहीं होगा, आराम से जाएगा इस बार Congress और यूडीएफ।
चलिए खैर, इस बार क्या होगा ये तो समय बताएगा। और इस बार जो, अच्छा एक चीज़ और है, जैसे यहाँ पे जो लोकल MLA जो आपके विधायक हैं उनके बारे में जैसा ये कह रहे हैं, क्या वैसा ही है?
नहीं किसी नहीं जाने।
अच्छा, आप नहीं समझ पा रहे हैं कोई?
क्या क्या है भैया?
कोई बात जो ये कह रहे हैं कि जो लोकल MLA हैं, इनके सिटिंग MLA हैं, वो कई सालों से यहाँ पे आए नहीं हैं, क्या ऐसा है?
नहीं है नहीं है।
हाँ, नहीं आए हैं, आप ये कह रहे हैं?
नहीं हाँ नहीं है।
अच्छा ठीक है, थोड़ा ब- जी।
किरा किरा।
हाँ, आप जो बोल रहे हैं ये जो बता बताया है वो ऐसा ही है।
सही है नहीं है।
इस बार जो Congress के महाजुट गठबंधन है वो उन्हीं लोगों को वोट मिलेगा शायद, ऐसी है।
यहाँ पे जनता जनार्दन है, कह रही है कि विधायक नहीं आए। आगे क्या होगा, छः तारीख को वोट है, वोट में खुद ब खुद पता चल जाएगा। फिलहाल हमने यहाँ पे बात की, कई मुद्दों पे बात की। हम इस समय बारपेटा में हैं, असम से आपको ये अ, टीम मोती की चुनाव रिपोर्ट मिल रही है और असम से आप लगातार चुनाव के अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए, The Lallantop Chunav Yatra के साथ बने रहिए। ये टीम मोती है जिसे आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। मेरा नाम सुमित है और कैमरे के पीछे मेरे साथी Rashid हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।